बोट 131 या 138 का ऐसा लॉंग टम रिव्यू तुम्हारे सामने है तो इसको लगबग 6 माइन हो चुके छे माइन ये पहले खरीद था हमने और बहुती तगड़ा यूज कर रहा होगा और बहुती तगड़ी इसमें दिक्कते भी होने लगी है तो क्या-क्या दिक्कते हैं तु लोग सोच रहेंगे कीता सस्ता है तो क्या हालत होगी चुकि सैमसंग अपल वालों ने काफी लूट मजा रही है तो बिना किसी देर के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और तुम्हारे उंगलियों भी काफी दिचल तो सब से पहले तुम लोग देख सकते हैं इसकी जो हा इस सिस्टम भी बहुत खराब है और इसमें जो एक बोट ब्रैंडिंग है वह ली निया चुकि बहुत ही इची प्रेंडिंग क्वालिटी है बाई इसकी जो कहापना है यह बहुत ही हलकी क्वालिटी के लगते हैं मतला है तो काफी है वाट बतलब काफी जल्दी आसा-सा ल इस किसे थी खास दिकत नहीं और इसकी दिकते जो मैं तुम लोगो बता रहो को बता है तो एसे कि मेरे दोस्त का था तो असके मैरे निगी इस। कि पहले दिक्कत यह कि इसके जो पूर्ट है ना भाई इसमें तुम कुछ भी लगा तो ना जैसे चार्जर लगा दियां तुमने ऐसा कुछ खास मैं उसके बारे बताना चाहता है जो कुछ दिक्कत हैं तो यह तुम लोग को हो सकती है तो आप बात करें इसकी बैटरी बूट उसने बोला कि इसके बैटरी अराम से लाती दो हफ्ते चुकि वैसा खास रहा है नहीं और चार्जिंग में वैसा कुछ खास प्रॉब्लम नहीं है टाइम उतना एक उतना लेता है ऐसा नहीं कि बैटरी खराब होगी और इसकी चार्जिंग केबली क्वालिटी भी काफी रहा था उसकी हाला तो बिल्कुल खस्ती हो रही है बट यह मैं काफे अच्छा लगा और इसमें लिच्छे से तुम लोग देख सकते हो इसमें जंक जंक सा भी लगा हुआ वार्टर पानी में डाला नहीं इसको बार चुकि बोट वालों ना ऐसा वह वाय ट्रजिंग जंक जाड़ उलों उलों बाटर पांग आप लोगा है बैया इसमें उला झाला नहीं बार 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 पांग पांगा है इसमें बालों क bevor